तो किसान भाईयों आज एक नए टेक्निकल मिला है मुझे जो रिकमेंड किया गया था जो कि सेजेन्टा कंपनी का मेनेक्टो एक्स्ट्र के नाम से आ रहा है अभी इसमें क्या खास बात है कि ये एकदम नए प्यों मिला है इस तरीके का टेक्निकल अभी तक देखने को नहीं मिलाता है एक नया पेटेंट टेक्निकल है तो पहली बार मैं इसको यूज कर रहा हूँ अभी तक इसको राइस में यूज करने का रेकमेंडेशन था बट देखते हैं इसका हमारे शिमला मिर्च में कैसा रिजल्ट आएगा दूसरा टेक्निकल जो मैं करें मैं ऐसे एक सबसे खास बात जो मुझे इस टेक्निकल के बारे में बहुत सफ्राइजिंग और शॉकिंग लग रही है वह यह है इसका रेट यह सिर्फ 20 एमेल पर 200 लीटर पानी में इस प्रेय करने के लिए कहा गया है मुझसे मतलब बहुत छोटा डोज है इसका 20 एमे है यह suspension concentrated form में हमें company द्वारा provide किया जा रहा है जिसमें सेंट्रा नीली प्रोल 16.9% और लिफे नीरॉन 16.9% है अभी market में इसके 10 एमेल, 20 एमेल, 50 एमेल और 100 एमेल के packet उपलब्द है यह dual mode action पे काम करता है जो कोई बहुत long lasting effect दखाता है अभी तक जो इसके धान में test हुए ह उसमें कम से कम 20-25 दिन का इसका effect देखा गया है फास्ट action है जैसे ही संपर्क में आते हैं कीट इसके तुरंत यह उनको damage पहुचाता है क्योंकि यह उनके खाने बनाने की प्रक्रिया को रोक देता है नर्वस सिस्टम को damage कर देता है जिस कारण से इसका तुरत action देखने के ल कीटों का रूप लेते हैं तो उनको वहीं पर रोक देता है अंडे पर ही इसको रोक देता है ट्रांस लेमिनार है आप उपर इसका चिड़काव करेंगे पत्तों पे तो पत्ते से उपर की सता से नीचे की सता तक जो आपने इस प्रे करा है दवा का वह आता है कंपनी का यह का असर बना हुआ रहेगा अब अगर इसके डोजेज की बात करें तो यह बहुत ही अच्छी चीज मुझे लगी कि बहुत चोटा डोज है 20 ml प्रती एकड के हिसाब से 200 लीटर पानी में मिलाकर हमें इस प्रे करने के लिए बताया गया है तो किसन साथियों यह थी कुछ जानकारी मिनेक्टो एक्स्ट्रा के बारे में जो हमने आपके लिए जुटाई अभी इसका हमने प्रतम बार प्रयोग किया है हमारे शिम्ला मिर्ज के प्लॉट पे साथ से आठ दिन के अंदर जो भी हमें रिजल्ट इसके प्राप्त होते हैं उसकी हम विस्तित जानकारी हो तो लाइक शेर और सब्सक्राइब जरूर करें धन्यवाद